अगर आपको भी खाना ढंग से पचता नहीं है, इनडाइजेशन की प्रॉब्लम है और सुबह आपको ब्लॉटिंग या एसिडिटी की प्रॉब्लम होती है तो आज मैं आप लोगों के साथ एक बहुत इफेक्टिव होम रेमेडी शेयर कर रही हूँ, जिसके लिए यहाँ पर सबसे पहले मैंने दूध का इस्तेमाल करा है और ये जो दूध है इसमें हमें गरम करना है और इसमें हम एक ऐसे इंग्रेडिएंट को ऐड करने वाले हैं जो कि है हमारी आंबा हल्दी। मैंने यहाँ पर आंबा हल्दी के पाउडर का प्रयोग करा है, ये पिसा हुआ आंबा हल्दी का पाउडर आता है। ये जो ब्रांड है, मैंने ये इंडियन जड़ी बूटी का Amba Haldi Powder का प्रयोग करा है और अगर आप भी इसे परचेस करना चाहते हैं ना तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे दूंगी, आप वहां से जाकर इसे परचेस कर सकते हैं। तो इस तरीके से ये कुछ पैकेजिंग में आता है, बिल्कुल शुद्ध आंबा हल्दी का ये चूर्ण है और इसकी सबसे खास बात यह है कि ये जिप लॉक की पैकेजिंग में आता है, तो आपको इसे अलग से किसी भी कंटेनर में स्टोर कर कर रखने की ज़रूरत नहीं है। आंबा हल्दी हमारी नॉर्मल यूज़ में आने वाली हल्दी से थोड़ी सी अलग होती है, थोड़ा इसका डार्क येलोइश कलर होता है और ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। आंबा हल्दी के अलग-अलग फ़ायदे होते हैं हमारे शरीर के लिए। सबसे पहला फ़ायदा है कि ये आंबा हल्दी को अपनी डाइट में इंक्लूड करने से जहाँ पर आपको दांत खाज खुजली होती है ना, वो समस्या दूर हो जाती है, पीलिया रोग खत्म हो जाता है और साथ ही अगर आपको शरीर में कहीं पर सूजन आ गई है तो सूजन को कम करती है आंबा हल्दी। पेट के दर्द में हमें आराम दिलाने का काम करती है आंबा हल्दी। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ कि आप आंबा हल्दी की मदद से किस तरीके से अपने इनडाइजेशन की प्रॉब्लम को क्योर कर सकते हैं। कई बार जब हमें इनडाइजेशन हो जाता है ना, खाना ढंग से पचता नहीं है, तो हमें सुबह ढंग से भूख नहीं लगती है और कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम भी हो सकती, कब्ज की समस्या हो सकती है। तो ऐसे में जब आप आंबा हल्दी को दूध के साथ मिलाकर पियेंगे ना, आपने अक्सर सुना होगा कि हल्दी वाला दूध बहुत फायदेमंद होता है, लेकिन दूध में आंबा हल्दी को डालकर पीने से कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम दूर होती है और हमारा पेट ढंग से साफ होता है और फिर आपको कभी भी कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम नहीं होगी। वैसे तो आप आंबा हल्दी को लंबे समय तक भी यूज़ कर सकते हैं, ये हल्की सी गर्म होती है इसलिए क्वांटिटी का ध्यान रखें। हमें यहाँ पे सिर्फ आधा चम्मच ही आंबा हल्दी का प्रयोग करना है। तो मुझे तो पर्सनली ये इंडियन जड़ी बूटी का आंबा हल्दी का पाउडर बहुत पसंद आया है, बिल्कुल शुद्ध है और ये पिसा हुआ पाउडर है तो यूज़ करना बहुत ज़्यादा आसान है। तो अब मैंने यहाँ पर दूध रखा है एक पैन में, एक ग्लास करीब दूध है और दूध जब हमारा हल्का सा गर्म हो जाएगा ना, तब हम इसमें अपना आधा चम्मच आंबा हल्दी का पाउडर इसमें ऐड करने वाले हैं। इसमें हल्दी डालने के तुरंत ही बाद बहुत आसानी से जो हल्दी पाउडर है ना, इस दूध में अच्छे से घुल जाएगा। ऐसा नहीं कि इसमें लम्प्स बनेंगे और ये ढंग से घुलेगा नहीं, बहुत ही आसानी से आप इसे देख रहे हैं कि कितने आसानी से दूध में अच्छे से घुल गया है। पेट दर्द की समस्या में आंबा हल्दी को दूध के साथ मिलाकर पीने से हमें बहुत आराम मिलता है। सूजन कम करती है आंबा हल्दी, जहां पर भी आपको शरीर में सूजन है।
इसके इसके अलावा अगर आपको थोड़ा सा सिर दर्द होता है या फिर थकान कमज़ोरी होती है ना, या शरीर में कैल्शियम की कमी है, तो ऐसे में भी आप दूध के साथ हल्दी पाउडर डालिए, Amba Haldi Powder डालिए और इसे मिलाकर आप इस दूध को गरम गरम पी लीजिए। एक और ख़ास तरीका बताती हूँ आपको इसे पीने का। किसी दिन अगर आपको रात को भूख नहीं लग रही है ना, या फिर पेट काफ़ी भरा भरा लग रहा है, कुछ हल्का सा खाने का मन है, तो ऐसे में आप गर्म दूध में Amba Haldi Powder डालिए, इसे उबालिए, अच्छे से बॉईल करिए और उसके बाद आप इस दूध को पी सकते हैं। मतलब एक तरीके से आपने अपने मील को रिप्लेस कर लिया। आप अपने डिनर को इस तरीके से दूध में आंबा हल्दी डालकर रिप्लेस भी कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा ऑप्शन है जो लोग वेट लॉस करना चाहते हैं, किसी दिन कुछ हल्का फुल्का सा खाने का मन है ना, तो ऐसे में गर्म दूध में Amba Haldi Powder डाल के इसको पीने से हमारा पेट लंबे समय तक भरा रहेगा और आप कुछ जंक खाने से भी बच जाएँगे। वैसे आप इस आंबा हल्दी को अपने ब्रेकफास्ट में भी इंक्लूड कर सकते हैं। सुबह ब्रेकफास्ट बनाने का ज़्यादा टाइम नहीं है ना, तो बस दूध गर्म करिए, उसमें आधा चम्मच Amba Haldi Powder डालिए, मिलाइए और उसे तुरंत पी लीजिए। पूरा दिन आपका बहुत अच्छा जाएगा। आप पूरा दिन एक्टिव फील करेंगे, फिट फील करेंगे। घुटनों का जो दर्द है ना, वो भी खत्म हो जाता है। आंबा हल्दी में दर्द निवारक गुण होते हैं। हमारे शरीर में अगर कहीं दर्द रहता है ना, तो दर्द को सोख लेने का काम करती है। अब आप देख सकते हैं मिल्क का हमारा colour light yellowish golden colour का हमारा ये मिल्क बनकर रेडी हुआ है। मुझे तो ये दूध वैसे तो प्लेन पीना पसंद है, बट अगर आपको इसमें थोड़ी सी मिठास चाहिए तो आप यहाँ पे थोड़ा सा गुड़ या फिर मिश्री का प्रयोग कर सकते हैं। शक्कर का यूज़ मत करिएगा। ये देखिए, अब मैंने इस दूध को निकाल लिया है ग्लास में और इस दूध को हमें हल्का सा गरम गरम पीना है, ठंडा करके नहीं पीना है। हल्का सा गुनगुना पियेंगे ना तो ये आपके शरीर को ज़्यादा फायदा पहुंचाने वाला है। इसे पीने से आप ब्रेकफास्ट में पी सकते हैं या फिर रात को कभी सोने से पहले भी आप इस आंबा हल्दी वाले दूध को पी सकते हैं। हल्दी वाला जो दूध है ना, ये बहुत फायदेमंद है। अगले दिन सुबह आपका पेट बहुत अच्छे से साफ होगा, इनडाइजेशन की जो प्रॉब्लम है, अपच की जो परेशानी है ना, वो बिल्कुल खत्म हो जाएगी। हार्मोनल इम्बैलेंस भी ठीक होते हैं हल्दी पाउडर का इस्तेमाल करने से। तो अगर आप भी इंडियन जड़ी बूटी का ये Amba Haldi Powder परचेस करना चाहते हैं ना, तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे रही हूँ, आप वहाँ से जाकर इस पाउडर को परचेस भी कर सकते हैं। अगर आप लोगों को मेरा आज का ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करें।